इसकी तयारी के लिए कम से कम भी दिन में 5-6 गंटे हमें लगते हैं कराची में हमने तयार किया यह बग्रा अब आपको बता दू गंडू में अधास है दूदे तेल है भी है यह बक्का ने यह तमाम चीज़ें इसके बाद यह कपला बकरा माशाला तयार हुआ है यह बक्रा एक साल से मेरे पास है पिछले साल रम्दानों में मैंने यह बक्रा लिया था और मैं आपसे शेयर भी करूँगा इसका विपोर्ड जो है आप देखेंगे तो इंशालला आपको इन अच्छा चेहिंग लगेगा इसके अंदर मैं माशालला अपने हाथ से शोग किया कोई बंदा नहीं कोई लेवर नहीं कोई भी नहीं कि जो पालना है जैसा पालना है अपने हाथ से पालना हुआ